गाइस मुझे इस भाई का कमेंट आ रहा था कि हेलो सर, मेरे खरगोश के बच्चे अट्ठाईस दिन के हो चुके हैं तब भी वह बीस दिन के बच्चे लग रहे हैं, प्लीज रिप्लाई। और इस भाई का कमेंट है कि भैया मेरी मादा खरगोश के बच्चे बीस दिन के हो चुके हैं पर वह अभी दस दिन के बच्चे लगते हैं, तो क्या करें, जल्दी से जल्दी जवाब दो सर, जल्दी जवाब। तो गाइस आज हम लोग इस वीडियो में यही सब कुछ कम्प्लीटली देखने और जानने वाले हैं कि आखिर खरगोश के चालीस दिन के बच्चे बीस दिन के क्यों लगते हैं या फिर बीस दिन के बच्चे दस दिन के बच्चे जैसे क्यों दिखते हैं, उनके कमजोर और अनहेल्दी होने के क्या कारण है और हम अपने खरगोश के बच्चों को पूरी तरह से हेल्दी और एक्टिव कैसे रख सकते हैं। तो गाइस अगर आप भी एक पेट रैबिट लवर हैं और आपको भी खरगोश और उसके बच्चे पसंद हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के मौर्य और आप देख रहे हैं R K pet rabbit and animals. दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइज मैं रैबिट से रिलेटेड वीडियोज ही बनाता हूं और आपको हमेशा यहां रैबिट से रिलेटेड कुछ न कुछ नई जानकारी जरूर मिलेगी जो आपको आपके रैबिट को मैनेज करने में काफी हेल्प करेगी। तो चलिए गाइज ज्यादा बातें ना करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं। गाइस खरगोश के बच्चों की ग्रोथ और हेल्थ कैसे नॉर्मल हमेशा बना रहे, ये जानने से पहले हमको ये जानना जरूरी है कि आखिर किन किन कारणों से खरगोश के बच्चे अपनी नॉर्मल एज से कम एज के बच्चों के जैसे क्यों दिखने लगते हैं। तो गाइस खरगोश के बच्चों के अनहेल्दी दिखने के बहुत से छोटे छोटे रीजन होते हैं, आइए फटाफट इसे नंबर वाइज जान लेते हैं। नंबर वन, मादा खरगोश को सही डाइट ना मिल पाना। गाइस बच्चे देने के बाद अगर माँ खरगोश को अच्छा खाना नहीं मिल पाता है, I mean उसे दूध जनरेट करने वाला डाइट नहीं मिलता है, तब वो बच्चों को उनके पास रहने पर भी बराबर दूध नहीं पिला पाती है, जिसकी वजह से बच्चों की हेल्थ और ग्रोथ दोनों रुक जाता है और बच्चे कमजोर और वीक दिखने लगते हैं और बड़े होने पर भी वो काफी बीमारियों से घिर जाते हैं। नंबर टू, बच्चों का माँ के पास ना होना। गाइस बहुत से रैबिट लवर भाई बहन बच्चे पैदा होने के बाद बच्चों को माँ से अलग रखने लगते हैं, इस डर से कि कहीं माँ खरगोश बच्चों को मार ना दे या खा ना जाए, और सुबह शाम खुद ही बच्चों को बाहर का दूध या फिर माँ खरगोश को पकड़कर उसका दूध पिलाते हैं, जिससे भी माँ खरगोश पूरी तरह से बच्चों को पिलाने के लिए दूध नहीं रिलीज कर पाती है और बच्चों का पेट भी फुल नहीं होता है और बाहर का दूध भी सही तरीके से बच्चों को सब लोग नहीं पिला पाते, जिससे भी तीस दिन के बच्चे पंद्रह दिन के बच्चों जैसे ही नजर आने लगते हैं और वो बड़े होने पर भी हेल्दी और मोटे नहीं हो पाते हैं और हमेशा अपने रियल एज से कम के बच्चों के जैसे ही दिखने लगते हैं। नंबर थ्री, दूध कम और खाने पीने की चीजें ज्यादा देना। गाइस बहुत से रैबिट लवर भाई बहन अपने खरगोश के बच्चों को पंद्रह दिन के हो जाने के बाद उन्हें दूध पिलाने पर कम और खिलाने पिलाने पर ही ज्यादा ध्यान देने लगते हैं, जिससे भी बच्चों की ग्रोथ रुक जाती है। क्योंकि गाइस आप सभी को हमेशा पता होना चाहिए कि खरगोश के बच्चों को खिलाने पिलाने के साथ साथ कम से कम छह से आठ हफ्ते तक माँ का दूध पिलाने पर ही ज्यादा जोर देना चाहिए, क्योंकि बच्चों को छह से आठ हफ्ते तक माँ का दूध पीना जरूरी होता है। और गाइस अब मेन मुद्दे पर आते हैं कि खरगोश के बच्चों को दुबला पतला और कमजोर दिखने पर हमें क्या क्या करना चाहिए जिससे बच्चे हेल्दी और नॉर्मल दिखने लगे।
तो गाइस सबसे पहले तो आप पैदा होने से लेकर बड़े होने तक खरगोश के नवजात बच्चों को छह से आठ हफ्ते तक उनकी मां का दूध ही पिलाएं और हमेशा उनको उनकी मां के पास ही रखें। ये सोचकर जरा भी ना डरें कि मां खरगोश उन्हें कोई नुकसान पहुंचाएगी या मां खरगोश उन्हें खुद ही खा जाएगी, क्योंकि गाइस हंड्रेड में सिर्फ टू परसेंट माँ खरगोश ही ऐसा करती है। बाकी अट्ठानवे परसेंट मादा खरगोश कभी भी अपने बच्चों को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाती है और बच्चों को हमेशा अपने पास देखकर अच्छे से खाना पीना भी करती है और पूरी तरह से रिलैक्स रहती है और दोनों टाइम प्रॉपर तरीके से बच्चों को मिल्क फीडिंग भी कराती है और बच्चों की ग्रोथ भी अच्छे तरीके से होती रहती है। क्योंकि गाइज आप सभी को तो पता ही है कि शुरुआत में माँ का दूध बच्चों के लिए अमृत के समान होता है और बच्चों की हेल्थ और ग्रोथ को पूरी तरह से बढ़ाने में काफी हेल्प भी करता है। और गाइज कभी कभी किसी केस में माँ खरगोश बच्चों को जन्म देने के कुछ घंटे बाद या फिर कुछ दिन बाद मर जाती है, तब बच्चों को बाहर का दूध ही पिलाकर जिंदा रखना पड़ता है। ऐसे में गोट मिल्क, किटन मिल्क और ना मिलने पर काउ मिल्क यानी गाय का दूध भी पिलाना चाहिए। और गाइज जब बच्चे पंद्रह दिन के हो जाएं तब आप उन्हें कुछ हल्का फुल्का नरम चारा भी देना शुरू करें और जैसे जैसे वो बड़े होते जाएंगे आपको उनका डाइट भी बढ़ाते जाना है। तो गाइज इसी तरह से आप अपने खरगोश के बच्चों की हेल्थ और ग्रोथ जेन्युइन तरीके से बढ़ा सकते हैं। और गाइज एक खास बात की आपको कभी भी अपने खरगोश के बच्चों की या खरगोश की हेल्थ और ग्रोथ बढ़ाने के लिए, उन्हें मोटा करने के लिए कभी भी किसी भी मेडिकल शॉप से कोई दवा वगैरह लाकर ना दे, वरना आपको काफी प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। और गाइज वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद।